माता की, भारत माता की, भारत माता की, सब भाया बहने कहें, राम राम, आप सब भायें, हमरे लिए, यहां पे, सुबहिये से अगरत हो, हम आप सब भाय के, करजामा दूबगन, आपके इस करठ को, मैं और ज्यादा मेहनत करके चुकाऊंगा, साथियों, चार जून, बहुत दूर नहीं है, आज पुरा देश जानता है, पूरी दुनिया जानती है, कि मोदी सरकार की, हैट्रिक बनने जा रही है, नई सरकार में मुझे, गरीबों के लिए, युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए, किसानों के लिए, बहुत सारे बड़े फैसले लेने हैं, और इसलिए, मैं बराबंकी, और मोहनलाल गंज के लोगों से, आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ, सात्यों आज, आपके एक तरफ, देश हिद के लिए समर्पित, बीजेपी, एंडिये, इसका गड़बंदन है, और दूसरी तरफ, देश में अस्थीरता पैदा करने के लिए, इंडिये गड़बंदन मैदान में है, जैसे जैसे चुनाव, आगे बढ़ रहा है, ये इंडिये वाले, तास के पत्तों की तरह, बिखरना शुरू हो गए हैं, यहाँ, जो बभुआ जी है, बभुआ जी, यानि हमारे समाजबादी सहजादे, अब उन्होंने, एक नई बुआ की शरन ली है, ये उनकी नई बुआ जी है, बंगाल में, और ये बंगाल वाली बुआ जी ने कह दिया है, इंडिये वालों को कहा है, कि मैं आपको बाहर से सपोर्ट करूँगी, इंडिये गडबंदन की एक और पार्टी ने दूसरी को कह दिया है, खबरदार जो हमारे खिलाब पंजाब में बोला, पीएम पत को ले कर भी सब के सब मुंगेरी लाल को भी पीछे छोड़ रहे हैं, इनके सफ़नों की इंतहा देखिए, कॉंग्रेस के एक नेता ने कह दिया, कि राए बरेली के लोग प्रदान मंत्री चुनेंगे, ये सुनते ही समाजवादी सहजादे का दिल ही तुट गया, बस आँसू नहीं निकले, लेकिन दिल के सारे अर्मा बह गए, अब आप बताईए, इस, आप सब लोग इतने तेज तरार है, के सारी बात, इस सारा इस सारा में सबढ़ लेते हो, अब आप बताईए, इस उड़ पतांग खिच्डी को, आप लोग वोट देकर अपना वोट बर्बाद करोगे क्या, कोई भी अपना वोट बर्बाद करना चाहेगा क्या, अच्छा होगा, यहां बारा बंकी में, मुहलाल गंज में, भाजपा का सांसद हो, भाजपा सांसद आपके लिए डिल्ली से और लखनव से ज़्यादा से ज़्यादा योजनाए लेकर आएंगे, भाजपा सांसद यहां के विकास के लिए ज़्यादा काम करेंगे, और यह इंडी गड़बंदन वाले, अगर वो सांसद बनता है, तो उसके पाद क्या काम होगा, उसकी पार्टी उसको क्या काम देगी, उसका यही एक मापनन्द होगा, कि तुमने मोदी को एक दिन में कितनी गालिया दी, तुमने मोदी को कितनी बड़ी गाली दी, क्या तुमारी गाली में कोई ताकत थी क्या, ताकि मोदी परिशान हो जाए, अगर आपने इंडी गड़बंदन के सांसद को चुना, तो उसको यही काम होगा, सुबह उठो, मोदी को गाली दो, दोपर में दो गाली दो, शाम को चार से वार ड़ दो, और फिर सोजाओ, आप मुझे बताईए भाई, आपको अपने घर में, अगर किसी सहायक की जरूर पड़ती हो, आपके दुकान में, आपके व्यापार में, तो आप उसको लेंगे, और कहेंगे भई, यह दस काम करने हैं तुमको, तुम्हें इतना तनखा मिलेगा, मेरे यह काम तुझे फूरे करने हैं, कोई ऐसा आदमी रखेगा, कि भई तुमको मेरे दुकान के बाहर खड़े रहना है, और सामने वालों को बत गाली देते रहना है, इसके लिए कोई तनखा देगा क्या? इसके लिए कोई किसी को रखेगा क्या? कोई समयत्तर आजमी ऐसा करेगा क्या? क्या गाली देने के लिए हम किसी को रखते हैं क्या ते गाली देने वालों की जरुरत क्या है भई आपको तो काम करने वाले सांसच चाहिए आपका भरा करने वाले सांसच चाहिए पांच साल मोदी को गाली देने वाले नहीं छेत्र का विकास करने वाले सामसच चाहिए कह रहे हैं पहले इन्होंने राम लला को टेंट में पहुँचाया फैर वोट अपनी वोटमेंग को खुश करने के लिए इन्होंने कहा यहां मंदिर की जग़़ कोई धर्मशाला बना दो कुछ कूल बना दो अस्पताल बना दो अब जब मंदिर बन गया तो उन्होंने इतना पेट में जहर भड़ा पड़ा है इतना जहर पड़ा पड़ा है पताने उनकी राम से क्या दुश्मनी है राम लला की प्रान पतिष्टा का निमंतरन फुकरा दिया अब यहां सपा के बड़े नेता यहां तक कहते हैं और वो भी राम लौमी के दिन कहते हैं यह राम मंदिर को बेकार बताते हैं भद्धी भद्धी बाते करते हैं और कॉंग्रेस तो तो राम मंदिर पर सुप्रीम कोड का फैसला पलटने की तैयारी कर रही है सपा कॉंग्रेस वाले जब मैं कहता हूं न कि वह कॉंग्रेस में ही रहने वाले एक नेता ने कहा है कि वह लोग ये कॉड का निर्णय पलतना चाहते हैं कुछ लोगों नहीं यार ऐसा तो कैसा हो सकता है ब्रह्म में मत रहिए देश जब आज हाजी का अंदोलन कर रहा था न और देश के टुकड़े करने की बात आती थी तो देश का हर वेक्टी कहा नहीं यार देश के टुकड़े सोड़े होते हैं देश के टुकड़े सोते होते हैं हो गए एक नहीं हो गए इन्होंने कर दिया और नहीं कर दिया ये किसी भी हद तक जा सकते हैं जी इनका ट्रेक रेकोर्ड ये ऐसा है इनके लिए देश में कुछ नहीं है भाई उनके लिए तो उनका परिवार और पावर यही उनका खेल है सपा कॉंग्रेस वाले सरकार में आए तो राम लगा को फिर से टेंट में भेजेंगे और मंदिर पर बुल्डोजर चलवा देंगे क्या योगी जी से यही सिखना है क्या अरे जेरा योगी जी से टूसन लो बुल्डोजर कहां चलाना कहां नहीं चलाना साथियों ये चुनावी सभा के लिए मैं कहने के लिए नहीं आया हूँ मुझे चिंता है क्योंकि उनका ट्रेक रेकोर ऐसा है यही इनकी साजिस है अब आजसे लोगों को अगर आप वोड़ दे सकते हैं क्या ऐसे लोगों को वोड़ दे सकते हैं क्या साथियों ऐसे लोगों तो वोड़ तो छोड़िये ऐसी सजा करनी चाहिए ऐसी सजा करनी चाहिए उनकी जमानत जब्त हो जाए साथियो सपा कौन स्केस के लिए अपने वोट बेंग से बड़ा कुछ नहीं है और जब मैं इनकी पोल खोलता हूँ तो ये बेचेन हो जाते हैं नीन हराम हो जाती है लेकिन फिर क्या करते हैं जैसे बहुत बुखार चड़ जाए न तो वो आज में कुछ भी बोलता है ये भी कुछ भी बोलना शुरू करते थे ऐसी गालिया देते हैं आप मुझे पताईए बाबा साहम आम बेड़ कर जब संभिदान बन रहाता तब धर्म के आधार पर आरक्षन के सबसे बड़े विरोधी थे दर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होगा ये संभिदान सबाने नेने किया था और सोच विचार करके किया था अरे इतने ही नहीं इनके पर नाना ने भी दर्म के आधार पर आरक्षन का विरोधी किया था लेकिन दस साल पहले यहाँ यूपी में इन लोगों ने धर्म के आधार पर आरक्षन देने की कोशिश की थी और करना टका में तो कर दिया करना टका को उन्होंने अपनी लेबोरेटरी बनाया है इन्होंने करना टका में क्या किया जितने मुसल्मान थे उन सब मुसल्मानों को रातो रात OBC बना दिया थप्मा मार दिया कागर निकाल दिया अब जो OBC को आरक्षन मिला था उस में से बहुत बड़ा हिस्सा ये लूट करके चले गए और लोग वहाँ हाट गिशते रह गए क्या यहाँ आपका आरक्षन कोई लूट जाएं आपको मनजूर है क्या क्या आरक्षन लूटने देंगे क्या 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 स्टीशन से लूटने देंगे क्या क्या S.C. का हग चिनने देंगे क्या S.C. का हग चिनने देंगे क्या अरे बाबा साब आमबेड करने जो दिया है उसको कोई हाथ नहीं लगा सकता है और बिहार के इनके चारा गोटाले के जो चेंपियन है न अधालत ने जिनको सजा फरमाई है अभी जेल से तबियत के बहाने बाहर गुम रहे हैं वो तो यहां तक कह रहे हैं कि पूरा का पूरा अरक्षान अब मुसल्मान को मिलना चाहिए अब मुझे बताईए इसका मरलब दलीत, आदिवासी, पिछडे, OBC इनके पाद कुछ बच्चे गई नहीं भाई मैं आपकी रख्षा करने के लिए आपके अधिकारों के रख्षा करने के लिए 400 पार मांगता हूँ आपसे कॉंग्रेस के सरजादे कहते हैं यह नया लिया हैं भाई वो कहते हैं कि आपकी कमाई का एक्सरे करेंगे मतलब आपका लॉकर में क्या है आपकी जमीन कितनी है गहने कितने है सोना कितना चांदी कितनी आपके मंगल सुत्र कहा है वो लूट चलाना चाहते हैं वो क्या कहते हैं कि आपके पास जो है आपसे लेकर के जिसके पास नहीं है उसको दे दिया जाएगा मतलब जो वोट जिहाद करेगा उनको दिया जाएगा भाईयो बहनों ये इनका ट्रेक रकॉर्ड है सपा कॉंग्रेक तुष्टी करन के आगे गुट ने टेक चुकी है और मोजी जब इनकी सच्चाई देश को बता रहा है तो वो क्या कहे करते हैं और यह लंबे समय जे उनकी इकोसिटिव है उनके बेइमाने को अगर आप बेनकाब कर दो उनकी गोर सांपोधाइक्ता को बेनकाब कर दो उनकी वोट बेंकी राजनीती को बेनकाब कर दो दिन राज हिंदु मुसल्मान करने वाली उनकी सोच को बेनकाब कर दो तो वो कहते हैं मोधी हिंदू मुसल्मान करता है अरे मोधी चो बोलना पड़ता है तुम्हारे पापों का ये पुरा इतिहाद देश को बताने के लिए साथियों ये लोग संविदान विरोधी है ये दलीद और पिछड़ी विरोधी है मोधी ने आर्टिकल 370 हटाया इससे जम्हु कश्मीर में भी संविदान लाग हुआ वहाँ दलीतों को भी उनके अथिकार मिले वो दो दिन पहले ही C.A.A. कानून के तहट सरनार्थियों को नागरीता मिलने शुरू हो गई है बड़ी खुशी-खुशी मना करें वो कांगेड लेकर के फोटों निकल वा रहे है ऐसे गरीब लोग निरादार पड़े थे देश में कोई उनकी पूछने वाला नहीं था जी इसके जो लाबारती है उनमें ज्यादातर मेरे दलीद भाई बेहन है मेरे पिछ़डी समाच के भाई बेहन है सपा कांग्रेस के लोग इसका भी विरोध करते है सपा के लोगों ने उपी में दलीदों के साथ किता न्याय किया है ये बच्चा बच्चा जानता है जो मोदी देश के समिधान को सबसक्त कर रहा है उसको लेकर अप्पाएं भलाते है सबसकार देखिये साथियो बाजबा सरकार बारा बंके के किशान राम सरण बर्माजी को बड़े गर्म के साथ पद्म पुरसकार देती है पद्म सम्मान देती है कुरुशी में उनके योगदान को नमन करती है और ये कॉंग्रेसी बेनी बाबू जैसे बरिष्टनेता का डगर डगर अपमान करते है और ये देखकर भी सपा के सहजादे चुप रहते हैं वो बेने बाबू जिन्होंने देश और समाज की सेवा में पूरा जीवन खपा दिया उनको इस तरह अपमानित किया है कॉंग्रेस सपाने सात्यों भाजपा सरकार सबका साथ, सबका विश्वास, सबका प्रयास इस पवित्र मंत्र पंड चलती है मुप्तानाज हो, मुप्तिलाज हो, पका घर हो या सस्ता गैस का सिलेंडर हो या नल से जल हो ये बिना भेदवाब बिना भेदवाब सबको दिया जाता है आपको याद है न, सबका के साथन में क्या होता था अरे उस समय बिजली भी जो वोट जिहाद करेगा उसके लिए रिजर्व रहती थी बात क्यों को बिजली नहीं मिलती थी और मैं आठ एक और बात कर रहा हूँ जिस वोट बैंक के पीछे लोग बागते हैं वोट बैंक की अब इनकी सच्चाई सबजले लगे है तीन तलाग कानून से खुश हमारी माता ये बहने बीजे पी को लगातार आशिरवाद दे रही है बाई और बहनो राम काज से आगे अब राश्ट काज का समय है राम काज की प्रेला राश्ट काज के लिए है यहां मैथा की खेती बहुत होती है ऐती हर कृसी उपर से जुड़े प्रोसेसिंग उद्योग के लिए यहां अनंत संभावना है बारा बंकी मोहनलाल गंज के छोटे किसानों को पी-एम किसान सम्मा निजी के भी करीब परीब एक हजार छेसो करोड के मिले यहां का गंज़ा मुझे भी बैट दिया गया अब यह गंज़ा बहुत प्रसित हो रहा है और हमारे योगी जी ने जो वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट पर अम्बिसन चला है न आज मैं भी दुनिया न कहीं जाता हूँ तो मैं गिप क्या लेके जाऊंगा मुझे दिमाग नहीं कपाना पड़ता है मुझे लखनाओ मैं यूपी सरकार की वेबसाइट पर जाता हूँ योगी जी का वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट देख लेता हूँ और मैं कहता हूँ चलिए ये छे साथ चीज़े ले लो वहाँ दे देंगे लोगों को योगी जी की सरकार ने जिस प्रकार इसको जी आई टेग देया इसकी प्रसिद्धी की है साथियों आप तो जानते हैं मैं 2014 से काम में लगाऊं स्वच्छता अभियान सफाई कर रहा हूँ देश साप सुत्रा होना चाहिए नहीं होना चाहिए स्वच्छता होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए और हमारे मोदी जी और हमारे योगी जी भी सभाई कर रहे हैं वो भी सभाई होनी चाहिए ना दुर्गन जाती है तो निंद आती है क्या तो दुर्गन रटानी पड़ती है ना तो योगी जी वो काम भी बड़ी अच्छा कर रहे हैं आड़ियत सफाई होने के कारण अब उत्तर प्रदेश में निवेश का माहोल बनाए लोग विश्वास के साथ उत्तर प्रदेश में उद्योग धंदे के लिए रूपिय लगाने के लिए तैयार हुए साथ यो जहां जहां राम के निशान है उनक्षेत्रों को रामा एंड सरकीट के तहत विक्सित बनाने की योजना यहां तो सत्री का अस्रम है जहां राज कुमारों के शिक्षा दिख्षा हुई थी महादेव कोरिडोर के विकास का काम भी चल रहा है ऐसे विकास कारिय हमारी विरासत को भी सतकत करेंगे और परियटन उद्योगों से यवाव को नए अफसत भी देंगे साथ यो विकास और विरासत यह विक्सित भारत बनाने के लिए आपके आशिरवाद मांगता है आपको भारी मतदान करना है ज्यादा से ज्यादा मतदान करेंगे ज्यादा से ज्यादा मतदान करेंगे ज्यादा से ज्यादा लोग मतदान करने के लिए निकलेंगे सुबे दस बजे से पहले मतदान होगा पहले मतदान फिर जल्पान पहले मतदान फिर पहले मतदान फिर अब आप ऐसा तो नहीं होगा न जल्पान याद रखोगे और मतदान भूल जाओगे ऐसा नहीं होगा ना अचा पोलिंग मुझ जीतोगे सभी पोलिंग मुझ जीतोगे पुराने इसारे рекoryर तोड़ोगे अच्छा मेरा एक काम करोगे क्या, कमान हो या थंडे हो जाते हो जरना हाथ फर पर गर कर के बताईए मेरा काम करोगे क्या ये चुनावाला काम नहीं है मेरा personal काम है करोगे पका करोगे अज़ा गर-गर जाईएगा जादा से ज़्यदा परिवारों में जाईएगा परिवार में हर बुजुर के मुख्यां के साथ बैठिएगा उनको कहिएगा मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको राम राम कहा है मेरा राम राम पहुता देंगे हर गर में पहुता देंगे बहुत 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 धन्यवाद